Hello everyone and welcome back to the Agri I Q. So इस चैनल पे मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट किया है जिस पे हम लोग B.Sc agriculture पे आने वाले जो सेमेस्टर एग्ज़ाम्स हैं फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के, उनके previous year question paper solve करेंगे, जिससे कहीं ना कहीं आपको ये बेनिफिट होगा कि आपको पता चलेगा एग्ज़ाम में किन सब्जेक्ट्स के अंदर कैसे और किन किस किस सब पॉइंट्स को इंक्लूड करना है, प्लस आपको किस तरीके से एग्ज़ाम में परफॉर्म करना है। प्लस जब हम लोग इस सीरीज़ के थ्रू जाते हैं, इन क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं, हम लोग जो बेसिक टर्म्स आए हुए हैं उनको भी डिस्कस करेंगे अदर देन द क्वेश्चंस, जिससे कहीं ना कहीं आपके सिलेबस एक रिवाइज्ड फॉर्म में कंप्लीट हो जाएगा। So let's continue with this. जैसा कि कल हमने देखा था फर्स्ट ईयर का लेक्चर, आज हम लोग करेंगे सेकेंड ईयर का जो फर्स्ट एग्ज़ाम है ABM-5221, जिसका कोर्स टाइटल है agribusiness management. ये जो question paper है ये 2021 टू 22 में आया था। सो, आगे बढ़ते हैं हम लोग इस पर। सबसे पहला है हमारे पास पार्ट ए, जिसमें पहला क्वेश्चन है choose the correct answer. So पहला है which among the following does not belong to welfare scheme for the farmer. मतलब कि इनमें से नीचे दिए गए कुछ स्कीम्स हैं, इनमें से कौन सा स्कीम है जो फार्मर के लिए बिलोंग नहीं करता है, फार्मर के वेल, वेलफेयर के लिए, मतलब फार्मर के लिए वो फेवर नहीं करता है। तो फिर ऑप्शंस देखते हैं। पहला है Kisan credit card scheme, second S H G bank linkage programme, third है national agriculture insurance scheme, fourth है एम्प्लॉय रेफरल स्कीम। सो पहला है किसान क्रेडिट कार्ड। इसके बारे में हम सबको पता है कि ये जो केसीसी वाला जो अपना स्कीम है, इससे हम लोग को अकॉर्डिंग टू लैंड होल्डिंग एक, एक प्राइस मिलता है, फिक्स्ड अमाउंट ऑफ प्राइस, जिससे हम लोग अपने फार्म में इनपुट्स ले सकते हैं। मतलब कि ये फार्मर को वेलफेयर प्रोवाइड कर रहा है। सेकंड है S H G bank linkage. S H G का मतलब जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं ये, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप से क्या होता है, एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ प्राइस एक फिक्स्ड टाइम के बाद हमको मिलता है, मतलब ये भी कहीं ना कहीं वेलफेयर के लिए है। थर्ड है नेशनल agriculture इंश्योरेंस स्कीम। ये इसके नाम से ही है, नेशनल agriculture को ये प्रमोट कर रहा है, इसका मतलब फार्मर को प्रमोट ही करेगा। तो बचा हमारे पास कौन सा, एम्प्लॉय रेफरल स्कीम। इसके ना, इसमें, इसमें क्या है, एम्प्लॉय मतलब फार्मर हमारा और एम्प्लॉय, इन दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। तो ये जो स्कीम है ये हमारे फार्मर को बिलोंग नहीं करता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला है how can we define management. मतलब कि जो मैनेजमेंट है, हमारा जो कोर्स टाइटल है agribusiness management, इसको हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं। जब हम लोग इसका डेफिनेशन पढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं कि ये एक प्रोसेस है, एक डिसिप्लिन है, एक साइंस है। मतलब कि क्या है, ये एक तीनों चीज़ को इंक्लूड करता है। इसका मतलब हमारा ये क्या है, जो डी ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव, ये करेक्ट है।
उसके बाद है अपने पास third, which among the largest fertiliser producer in India, मतलब कि जो नीचे दिए हुए ऑप्शंस है इनमें से लार्जेस्ट फर्टिलाइज़र प्रोड्यूसर कौन सा है इंडिया में। पहला ऑप्शन है Coromandel International Limited, second Indian Farm Fertiliser and Chemical Limited, third Gujarat State Fertiliser and Chemical Limited and fourth Rashtriya Chemical Fertiliser Limited. तो इसका करेक्ट ऑप्शन है Gujarat State Fertiliser and Chemical Limited. So next है हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन जो है what is the cause of problem of low profit, मतलब कि कौन सा कारण है जिसके कारण लो प्रॉफिट होता है। तो फिर poor market research, organic farming, faulty government, inflation in country. तो पुअर मार्केट रिसर्च का मतलब ये एक कारण ज़रूर है, पर ये भी आगे प्रोसेस देखते हैं। अ, दूसरा ऑर्गेनिक फार्मिंग, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग से लो प्रॉफिट हो ऐसा कोई चीज़ है नहीं, लो यील्ड ज़रूर होता है पर इसमें जो न्यूट्रिशनल क्वालिटी जो होता है वो ज़्यादा होता है ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स में, मतलब कहीं ना कहीं इसकी जो प्राइस वैल्यू है ये ज़्यादा है क्योंकि सप्लाई में इसका अमाउंट कम है। अगला है फॉल्टी गवर्नमेंट और इन्फ्लेशन इन कंट्री। तो इन्फ्लेशन इन कंट्री क्या होगा, ये प्रमोट ही करेगा इस चीज़ के डिमांड को, तो ये नहीं हो सकता कारण। अब आया हमारे पास फॉल्टी गवर्नमेंट, मतलब गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं या जो स्कीम है या मार्केट फंक्शन है ये हर चीज़ को इंक्लूड करता है। तो मतलब ऐसा कौन सा चीज़ है जिसके कारण लो प्रॉफिट हो रहा है, तो इसमें आएगा अपना फॉल्टी गवर्नमेंट। उसके बाद आए हम लोग the agriculture value chain finance is concern with which component, मतलब कि जो वैल्यू चेन है फाइनेंस का उनमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स कंसर्न है। तो पहला है फंड, फिर इंफॉर्मेशन, फिर एजुकेशन, फिर ऑल ऑफ द अबव। इसका मतलब जो वैल्यू चेन रहेगा वो कहाँ से स्टार्ट होता है, इंफॉर्मेशन से स्टार्ट होता है, फंड्स उसमें इंक्लूड होंगे ही, प्लस उसमें एजुकेशन भी इम्पॉर्टेंट है, तो इसमें हर चीज़ होता है, इसीलिए इसका करेक्ट ऑप्शन है हमारे पास डी। उसके बाद हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है फिल इन द ब्लैंक्स। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास agriculture business management is a dynamic decision making process that tends to maximise, मतलब जो agriculture का बिजनेस मैनेजमेंट जो प्रोसेस है ये किस चीज़ को मैक्सिमाइज करता है, क्योंकि ये बोल रहा है कि एक डायनेमिक डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है, तो ये जो पॉइंट है ये हमको हेल्प करेगा आगे की क्वेश्चंस में। सो इसको याद रखना है अपने को कि जो agriculture बिजनेस मैनेजमेंट है ये एक डायनेमिक डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है। तो ये किस चीज़ को मैक्सिमाइज करेगा, बिजनेस मैनेजमेंट कर रहा है ये, मतलब किस चीज़ को मैक्सिमाइज करेगा, हमारे इनकम को मैक्सिमाइज करेगा, क्योंकि जितने भी प्रोसेस हम लोग करते हैं कहीं ना कहीं अर्निंग के लिए करते हैं, इनकम के लिए करते हैं।
तो इसका करेक्ट आंसर है नेट इनकम। फिर है हमारे पास seed, animal feeds, fertilizer and farm input used in farm production are considered dash industry of agri business. Agri business की इंडस्ट्री के बारे में यहाँ पे बात हो रहा है, तो ये चीज़ अपने को पता है कितने इंडस्ट्री होते हैं इसमें, तीन तरीके के होते हैं, एक प्राइमरी, फिर सेकेंडरी, फिर टर्सरी। तो इसमें पूछ रहा है कि जो सीड्स हैं, एनिमल फीड्स हैं, फर्टिलाइज़र है और फार्म इक्विपमेंट है, तो we are better known to this कि जो भी जो रॉ मटेरियल को क्रिएट करता है वो कौन से सेक्टर में होता है, तो इनपुट सेक्टर में है ये। तो इसका करेक्ट आंसर है इनपुट सेक्टर। उसके बाद आया अपना the agri business value chain starts with dash to a production process. बोल रहा है कि जो प्रोडक्शन प्रोसेस है एग्री वैल्यू चेन में वो कहाँ से स्टार्ट होगा, तो किस चीज़ का प्रोडक्शन होता है, ऑब्वियस सी बात है इनपुट का प्रोडक्शन होता है। इसका मतलब जो एग्री वैल्यू चेन है वो कहाँ से स्टार्ट होगा, इनपुट से स्टार्ट होगा। उसके बाद है अपने पास the process of determining which the best way to approach a particular goal is called. मतलब कि हम लोग जो अपना गोल है उसको अचीव करने के लिए एक बेस्ट प्लान बनाते हैं या एक बेस्ट प्रोसेस अपनाते हैं, उसको क्या बोलते हैं, तो उसको हम लोग बोलेंगे स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। इसमें हम लोग क्या करते हैं, टोटल स्ट्रेटजी कि किस चीज़ को करने से क्या होगा, किस तरीके से हम लोग उसमें परफॉर्म करना है, ये सब हम लोग उसमें देखते हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। उसके बाद है अपने पास fifth question, before any planning can take place an organisation must establish is. जब भी हम लोग कोई प्लान कर रहे हैं तब हम लोग सबसे पहले उसको हम लोग क्या उसका देखना पड़ेगा, किस चीज, मतलब जब किसी चीज़ को प्लान करते हैं मेन मोटिव क्या होता है हमारा, इस चीज़ को हमको पहले ध्यान रखना पड़ता है। अपन स्टडी कर रहे हैं, स्टडी क्यों कर रहे हैं, नॉलेज के लिए, तो हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे क्या है, नॉलेज गेन करना। वैसे ही जब भी हम लोग किसी भी प्लानिंग को, किसी कोई भी प्लान करते हैं हम लोग, तब हम लोग को सबसे पहले हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है उस चीज़ को ले करके ये अपने को फिक्स करना है वहाँ पे। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑब्जेक्टिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, स्टेट ट्रू और फॉल्स। ये जो स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं हमको, ये ट्रू हैं या फॉल्स हैं, इस चीज़ को अपने को बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है अपने पास, IFFCO was registered as multi unit cooperative society. तो ये ट्रू है क्योंकि इफ्को को मल्टी यूनिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की तरह रजिस्टर किया हुआ है। अगला है, agri business only covers various business involve in the production of agriculture product. बोल रहा है कि जो एग्री बिजनेस है ये सिर्फ जो agriculture प्रोडक्शन है इस चीज़ को इन्वॉल्व करता है, तो ऐसा नहीं है, वो प्रोडक्शन से लेके आगे प्रोसेसेस में भी जो उसका कन्वर्जन है, वैल्यू एडिशन है, उन सबको भी इन्वॉल्व करता है एग्री बिजनेस। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है।
अगला है हमारे पास agri business stakeholder are the key player who affect और can be affected by agri business system action. तो सबसे पहले जो स्टेक होल्डर हैं वो क्या होते हैं? तो स्टेक होल्डर मतलब जो यहाँ पे मीडिएटर का काम कर रहे हैं हम लोग बोल सकते हैं, या फिर जो हमारे टोटल फंक्शंस हैं उनको परफॉर्म करने में हेल्प कर रहे हैं, या फिर शॉर्ट में हम लोग उसको एक कंट्रीब्यूटर की तरह समझ सकते हैं जो हमारे वेरियस फंक्शंस में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो ये क्या बोल रहा है कि जो एग्री बिजनेस स्टेक होल्डर हैं ये की रोल पे प्ले करते हैं, जिसके कारण ये हमारे एग्री बिजनेस सिस्टम को अफेक्ट करते हैं या फिर हमारे सिस्टम से अफेक्ट हो सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट ट्रू है क्योंकि जो स्टेक होल्डर है वही मेन कंट्रीब्यूटर है। अगला है हमारे पास agri business has usually large scale operation which can run like an industry as oppose to small scale family farming. जो एग्री बिजनेस है ये, ये स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि जो एग्री बिजनेस है ये सिर्फ लार्ज स्केल को ऑपरेट करता है और स्मॉल फार्मिंग को नहीं। तो ये फॉल्स है। जो स्मॉल फार्मर्स है वो भी एग्री बिजनेस के थ्रू ही अपना सेलिंग या फिर बाकी फंक्शंस कंप्लीट करते हैं। अगला है अपने पास the distribution element of the agri business chain includes wholesaler, importer and exporter. तो ये ट्रू है क्योंकि जो एग्री बिजनेस चेन है उसमें सबसे पहले इंपोर्टर होगा तभी कोई प्रोडक्ट अपने पास आएगा, होलसेलर रहेगा और एक्सपोर्टर रहेगा, तभी भी हम लोग किसी भी प्रोडक्ट का वैल्यू चेन कंप्लीट कर सकते हैं, मतलब कि उनका ट्रांसफ़र या ट्रांसपोर्टेशन, कंजप्शन, इन सबको कंप्लीट कर सकते हैं। So let's go to the next, that is match the following. तो इसमें सबसे पहले अपने पास लो प्राइस ऑफ क्रॉप्स, ये किन कारणों से होता है, तो हम लोग सॉल्यूशन वो देख अपना ऑप्शंस देखते हैं। तो solution to problem, delivery, balance sheet, silk and textile and edible oil industry. फिर नेक्स्ट अपने पास procurement of food grain by government. तो गवर्नमेंट जब भी किसी चीज़ को अपने से कंज्यूम करे मतलब वो लो प्राइस पे लेगा, तो इसका रीज़न ये होता है। अगला है अपने पास एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री, मतलब कि जो ऑप्शंस दिए हुए हैं उनमें से एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री कौन सा है। तो इंडस्ट्री क्लियरली दिया हुआ है, इंडस्ट्री का नाम कि सिल्क, टेक्सटाइल और एडिबल ऑयल, मतलब ये तीनों तो एग्रो बेस्ड हैं, अपन जान ही रहे हैं, और इंडस्ट्री दिया मतलब हम क्लियर हैं कि इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन है वो है D, silk and textile and edible oil industry. Next है अपने पास फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होता है, तो ये है, अब ऑप्शन अपने पास बचा सॉल्यूशन टू प्रॉब्लम, डिलीवरी और बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट का डेफिनेशन जब हम लोग पढ़ते हैं, हम लोग ये चीज़ जान रहे हैं कि जो फाइनेंशियल शीट है, मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, वो बैलेंस शीट के फॉर्म पे हम लोग उसको प्रिपेयर करते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होता है ई, जो कि है बैलेंस शीट। अगला ऑप्शन है अपने पास सर्विस। तो सॉल्यूशन टू प्रॉब्लम और डिलीवरी, इन दोनों में से सर्विस क्या है, तो जो डिलीवरी है वो एक सर्विस है। अगला है अपने पास स्वॉट एनालिसिस। तो स्वॉट एनालिसिस हम लोग क्लियर हैं कि ये क्या होता है, हमको हर प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन देता है।
So let's go to the part B. Part A अपना कंप्लीट होता है। पार्ट बी में हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है SWOT analysis. What is SWOT? तो सबसे पहले अपन लोग इसमें स्वॉट का फुल फॉर्म देखेंगे, strength, weakness, opportunity, threat. Word से क्लियर होता है कि स्वॉट एनालिसिस अपने को क्या प्रोवाइड करता है। तो ये एक फ्रेमवर्क है बेसिकली, जिससे हम लोग किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को या किसी भी इंडिविजुअल की स्ट्रेंथ को जान सकते हैं, वीकनेस को जान सकते हैं, अपॉर्चुनिटी को जान सकते हैं और थ्रेट को, इन सब का एनालिसिस कर सकते हैं। अब जो स्वॉट एनालिसिस का जो प्राइमरी गोल होता है, ये हम लोग क्यों करते हैं? तो हम लोग एक अवेयरनेस को इंक्रीज़ करने के लिए स्वॉट एनालिसिस करते हैं, ताकि जो बैड पॉइंट्स हैं उनको अपन इम्प्रूव कर सके, जो स्ट्रेंथ है हम लोग उसके साथ कंटिन्यू करके और ग्रो कर सकें। अगला क्वेश्चन है अपने पास पेस्ट। पेस्ट क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है political, economic, social and technological. तो ये भी जैसे स्वॉट एनालिसिस, स्वॉट एक एनालिसिस के लिए प्रोसेस है, वैसे ही पेस्ट भी एक एनालिसिस का प्रोसेस है। इसमें हम लोग क्या करते हैं, ये एक मैनेजमेंट का मेथड है जिससे हम लोग whereby an organisation can assess major external factor that influence its operation in order to become more competitive in the market. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जब हम लोग पेस्ट एनालिसिस करते हैं, मतलब जो एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जैसे कि political factor, economic factor, social factor, technological factor, तो जब हम लोग इसका एनालिसिस करते हैं तो ये उसको और ग्रो करने में मदद करता है। जैसे कि हम लोग इसमें देखते हैं, जैसे सोशल फैक्टर है, इसमें क्या है, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है टुवर्ड्स सोशियो इकोनॉमिक कल्चर, फिर population health, education and social mobility है। तो जब इन सबको अपन एनालिसिस कर लेंगे तो अपना जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको हम लोग पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग एडजस्ट करेंगे तो कहीं ना कहीं ये उसको ग्रो करने में हेल्प करेगा। अगला अपना हम देखते हैं इकोनॉमिक फैक्टर। इकोनॉमिक फैक्टर में क्या है, stage of business cycle, impact of globalisation, labour cost. तो जब अपन इन सब का एनालिसिस करते हैं तो हमारा जो बैलेंस शीट है बोल सकते हैं, या फिर जो कैश का फ्लो है वो अपन मेंटेन करेंगे तो ये अपने आप को ग्रो करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं P L C। P L C का फुल फॉर्म होता है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। इसका मतलब ये क्या है, ये भी एक एनालिसिस टेक्निक है। इसमें हम लोग जो प्रोडक्ट है वो अपने मतलब वो अपने प्रोडक्शन से लेके कैसे ग्रो कर रहा है, कहाँ तक उस मैच मतलब उसके मैच्योरिटी पे कैसा बिहेव कर रहा है, कैसे उसका वैल्यू कम हो रहा है, मतलब डिक्लाइन हो रहा है, इन सब चीज़ को हम लोग एक प्लॉट के फॉर्म में, मतलब एक ग्राफ के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये उसका डिफरेंट स्टेज, एक प्रोडक्ट के डिफरेंट स्टेजेस को बताता है हमारा प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। मतलब उस प्रोडक्ट के पूरे लाइफ में कैसा फ्लो उसमें हो रहा है, उसके वैल्यूज़ कैसे इंक्रीज़ हो रही हैं, डिक्रीज़ हो रही हैं, क्या उसमें चेंजेस आ रहा है। जब इन सबको हम लोग throughout the product life देखते हैं उसको हम लोग बोलते हैं प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। तो इसमें पाँच स्टेजेस होते हैं।
Development, introduction, growth, maturity, decline. इसको हम लोग कैसे समझ सकते हैं, जैसे कि एक प्रोडक्ट बनाए हम लोग, ठीक, मतलब उसको डेवलप किए। अब उस डेवलप करने के बाद उसको इंट्रोड्यूस करेंगे हम लोग मार्केट में या फिर एक सोसाइटी में। इंट्रोड्यूस करने पे उस पर क्या रिजल्ट आ रहा है, वो डिक्लाइन मतलब उसकी जो रेट है वो बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है या कम हो रही है, ये चीज़ हम लोग इंट्रोडक्शन में देखेंगे। फिर अपन ग्रोथ देखेंगे। ग्रोथ पे इस कर्व में हम लोग देख सकते हैं क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, मतलब कि क्या हुआ, हमारे प्रोडक्ट का डिमांड बढ़ा। फिर मैच्योरिटी आई उसकी, और लास्ट में क्या होता है, एक ट्रेंड के बाद कोई भी चीज़ की वैल्यू कम होने लगती है। वैसे ही प्रोडक्ट की जब क्वालिटी डिक्लाइन होने लगती है, डिमांड कम होने लगती डिमांड कम होने लगती है, तो वो डिक्लाइन फेज में आ जाता है। तो ये हुआ हमारा प्रोडक्ट लाइफ साइकिल। अगला है अपने पास प्लानिंग। प्लानिंग क्या होता है? Planning is the function of management that involve setting objective and determining a course of action for achieving those objective. Planning requires that managers be aware of environmental condition facing their organization and forecast future condition. पहले ही हम लोग पार्ट ए वाले में देखे थे कि स्ट्रेटेजिक प्लानिंग वाला जो क्वेश्चन हम लोग देखे थे, उसमें हम लोग क्या देखे थे कि सब किसी भी चीज़ को जब हम लोग एक गोल सेट करते हैं तो हम लोग को एक जब एक प्लान के थ्रू हम लोग जाते हैं, ज़्यादा ईजियर वे होता है, ज़्यादा इफेक्टिव होता है और हम लोग उसको जल्दी कंप्लीट कर पाते हैं। उसी तरीके से प्लानिंग क्या है, ये एक मैनेजमेंट का फंक्शन है जिसमें हम लोग ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं और जो कोर्स ऑफ एक्शंस है उन ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए हमको किन स्टेप्स के थ्रू जाना है, क्या-क्या करना पड़ेगा, हम लोग उसको देखते हैं। तो ये होता है प्लानिंग। अब प्लानिंग क्या होता है, जब हम लोग प्लानिंग करते हैं तो जो इन्वायरमेंटल कंडीशंस है हमको उसको भी कंसिडर करके अपना प्लान बनाना है और जो फ्यूचर में जो कंडीशंस आ सकती हैं उनको भी अपने को प्लान करना है। अगला है अपने पास मोटिवेशन। मोटिवेशन क्या होता है? Motivation is the process of inspiring people in order to intensify their desire and willingness for executing their duties effectively and for cooperating to achieve the common objective of an enterprise. Motivation क्या होता है, जब किसी अकॉर्डिंग टू बिजनेस हम लोग देखते हैं, क्योंकि हम लोग बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स पढ़ रहे हैं और नॉर्मल लाइफ में भी हम लोग सेम चीज़ समझ सकते हैं। मतलब आपको मोटिवेट कोई करता है तो क्या होता है, जो आपका ऑब्जेक्टिव रहता है उसको फुलफिल करने के लिए आप एकदम आपके में एक एनर्जी आ जाती है अलग से। वैसे ही मोटिवेशन है कि जब भी किसी इंटरप्राइज का कोई कॉमन ऑब्जेक्टिव होता है तो वो मोटिवेशन जब उसको मिलता है तो वो पीपल को इंस्पायर करता है कि उनकी जो डिज़ायर है, मतलब कि उनकी जो इच्छा है, जो उनकी चाह है, विलिंगनेस है, उसको उन लोग फुलफिल कर सकें। तो मोटिवेशन कहीं ना कहीं एक इंटरनल एनर्जी प्रोवाइड करता है अपने को।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, वो है प्राइसिंग। मतलब प्राइसिंग क्या है? तो नॉर्मल अपन यूज़ करते हैं कि प्राइस क्या है, वहीं से डिराइव हुआ है ये वर्ड प्राइसिंग। तो पढ़ते हैं इसको। Pricing is the act of determining the value of a product or service. Pricing determines the cost paid by a consumer, but it may or may not be tied to the cost paid by the business to produce the product or service. Price and cost are relative. One entity's price may be another's cost. क्या बोल रहा है, जो प्राइसिंग है उससे हम लोग किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस की वैल्यू को डिटरमाइन करते हैं। कैसे, ये चीज़ कैसे समझ सकते हैं हम लोग? जब किसी चीज़ का प्राइस क्या होता है, हाई होता है, मतलब उसकी वैल्यू ज़्यादा रहती है तभी उसकी प्राइस हाई है, वरना उसकी वैल्यू कम है, प्राइस हाई है, आप उसको लेंगे नहीं। इसका मतलब कि उसकी वैल्यू को ये डिटरमाइन कर रहा है प्रोडक्ट की। अगला है जो प्राइसिंग है वो क्या है, जो कस्टमर जो कॉस्ट को पे करता है, मतलब आप अगर किसी चीज़ को परचेस करते हैं तो आप कितना रुपये उसके लिए पे कर रहे हैं, ये क्या है, प्राइसिंग इस चीज़ को डिटरमाइन करता है। लेकिन जो प्राइसिंग है वो बिजनेस या फिर जो प्रोडक्ट है उससे टाइड नहीं होता है। मतलब कभी इन्फ्लेशन हो सकता है, कभी डिफ्लेशन हो, मतलब इसकी वैल्यू बढ़ सकती है, प्राइस इंक्रीज हो सकता है, प्राइस डिक्रीज हो सकता है। अगला है अपने पास price are cost and price and cost are relative. मतलब जो प्राइस है और कॉस्ट है ये दोनों मतलब रिलेटेड है, ये दोनों टर्म्स आपस में। जैसे कि जो एक प्राइस, एक एंटिटी का जो प्राइस है वो दूसरे का कॉस्ट हो सकता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे हम लोग जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास मिशन। मिशन क्या होता है? Mission is the core purpose of an organization or a company. It is a summary of the aim and core value. A mission clearly tells what you as an organization does for customer. A mission is comprehensive but also very specific to set you apart from other organization. Mission मतलब आपका जो अल्टरनेटिव अल्टीमेट आपका जो गोल क्या है, जैसे आपका मिशन क्या है, आपको अचीव करना है, अभी की डेट में आपको ये semester exam क्लियर करना है। वैसे ही किसी भी कंपनी या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का जो एक अल्टीमेट गोल होता है उसको हम लोग मिशन बोलते हैं। जो कोर पर्पस है उस ऑर्गेनाइजेशन का, वो जैसे कि ये चैनल मैंने क्यों सेटअप किया है एजुकेशन के लिए, तो ये मेरा मिशन है, ये मेरा कोर पर्पस है। ठीक वैसे ही जो कोर वैल्यू होती है या एम होता है या कोर पर्पस जो है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का या किसी भी कंपनी का, वो क्या है, मिशन है। यहाँ पे हम लोग ऑर्गेनाइजेशन, कंपनी, इंडस्ट्री, ये सब टर्म्स क्यों यूज़ कर रहे हैं? ये जो टर्म्स हैं हमारे डेली लाइफ से भी रिलेटेड है, लेकिन इन वर्ड्स का यूज़ क्यों कर रहे हैं हम लोग? क्योंकि हम लोग बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स पढ़ रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन क्या होता है? Communication applies to the change of ideas and thoughts within two or more individual. It can be done through writing, speech, gesture, symbol और written communication. Communication management is an umbrella term referring to the flow of information within a company or a between multiple companies. It focuses on reaching a company target audience by planning and implementing different method of communication. मतलब कम्युनिकेशन क्या है, तो मैं आप मेरी वर्ड्स आप तक कैसे पहुँच रही हैं, ये एक प्रोसेस है, ये एक exchange of idea and thought, मतलब अपने, मैं अपने आइडिया और अपने थॉट्स आपसे एक्सचेंज कर रही हूँ। ये क्या है, यही कम्युनिकेशन है कि जब एक इंडिविजुअल या फिर बहुत सारे इंडिविजुअल्स के बीच में, अ, जो थॉट्स हैं या आइडियाज़ हैं वो जो चेंज होती हैं, एक्सचेंज होती हैं, वो क्या है, कम्युनिकेशन है। कम्युनिकेशन कैसे कर सकते हैं, रिटा राइटिंग के फॉर्म पे कर सकते हैं, स्पीच दे के कर सकते हैं, जेस्चर मतलब कि जो बॉडी पोस्चर्स है, स्माइल करते हैं, ये सभी कम्युनिकेशन का ही पार्ट है। जब कोई स्माइल करता है आपको क्या फील होता है, मतलब वो एक कम्युनिकेशन का टर्म है ना। उसके बाद आया आप सिंबल, कोई सिंबल शो करके, और फिर रिटर्न फॉर्म में भी कम्युनिकेशन कर सकते हैं। फिर क्या बोल रहा है कि कम्युनिकेशन क्या है, एक अम्ब्रेला टर्म है। अम्ब्रेला टर्म का मतलब क्या होता है, जो बहुत सारी चीज़ों को कंप्राइज करता है। एक अम्ब्रेला का स्ट्रक्चर जब हम लोग देखते हैं वो बहुत सारी चीज़ों को, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ठीक, वो एक लार्ज एरिया वो को कवर करता है। तो ये क्या है, एक अम्ब्रेला टर्म है जो कि बहुत सारे टर्म्स को कवर करता है, ठीक। अब हम लोग जब बिजनेस मैनेजमेंट के टाइप के अकॉर्डिंग देखते हैं, उसके पर्सपेक्टिव से देखते हैं, तो कम्युनिकेशन क्या हो जाता है, तो इससे हम लोग जो टारगेट ऑडियंस है, कंपनी, एक कंपनी में जब, अ, सेमिनार के थ्रू हम लोग समझ सकते हैं क्या होता है, कंपनी अपने मोटिव को, अ, एक्सप्लेन करता है सेमिनार्स में, तो ये क्या है, टारगेट जो ऑडियंस है उन सब में कम्युनिकेशन के थ्रू उन लोग अपने थॉट्स को एक्सचेंज करते हैं। उसके बाद अपने देखेंगे next question, that is positioning. Positioning क्या होता है? Positioning defines where your product, item और service stand in relation to other offering similar product and service in the market place as well as mind of consumer. Positioning क्या होता है? पोजीशन मतलब क्या होता है, हम लोग अपने हिसाब से समझते हैं, ठीक है। जब क्लास में रिजल्ट आता है तो हम अपन क्या बोलते हैं, तुम्हारा पोजीशन क्या है, मतलब हम लोग इस चीज़ को डिनोट कर रहे हैं कि तुम कहाँ स्टैंड हो। वैसे ही पोजीशनिंग बिजनेस मैनेजमेंट के टर्म में क्या है कि जो आइटम है या फिर जो सर्विस है, मतलब कि हमारा प्रोडक्ट है, वो दूसरे प्रोडक्ट के हिसाब से कौन सा स्पेस ऑक्यूपाई करता है, उसका स्टैंड क्या है, मतलब मार्केट में उसकी क्या वैल्यू है, जो कंज्यूमर का माइंड है उसमें उस प्रोडक्ट को लेके किस तरीके का माइंड सेट है कि नहीं ये प्रोडक्ट तो बहुत हाई क्लास का है, अपन इसी के थ्रू जाएँगे। बात करते हैं जैसे ब्रांड की, तो जब लोकल की बात आती है और ब्रांड की बात आती है तो अपन ऑलवेज ब्रांड की ओर भागते हैं। क्यों? क्योंकि उसका पोजीशन हमारे माइंड में हाई है, ठीक है।
अगला टर्म है अपने पास एग्री बिजनेस। एग्री बिजनेस क्या होता है? इतने सारे जो चीज़ अभी तक हम लोग पढ़े यही सब क्या है, एग्री बिजनेस है। पर अपन लोग इसका डेफिनेशन देखते हैं। Agri business is a combination of words agriculture and business and refer to any business related to farming and farming related commercial activities. Agri business involves all the steps required to send an agriculture good to market, namely production, processing and distribution. तो ये क्या है, एग्री बिजनेस दो वर्ड से मिलके बना हुआ है। फर्स्ट वर्ड है agriculture, सेकंड है बिजनेस। तो ये क्या होता है, जो एग्री बिजनेस है, जितने भी फार्मिंग एक्टिविटीज़ हैं या फिर फार्म रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं, फार्मिंग एक्टिविटीज़ मतलब एक क्रॉप के कल्टीवेशन से लेके हार्वेस्ट तक हम लोग उसको फार्मिंग एक्टिविटीज़ हैं। उसके बाद जो फार्म रिलेटेड कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं, मतलब उसके सीड्स को कले-, सीड्स को ला रहे हैं हम लोग, खरीद रहे हैं, उसके बाद उसको सेल कर रहे हैं हम लोग कहाँ, ये सब उससे कमर्शियल एक्टिविटीज़ में आती हैं। तो जो एग्री बिजनेस है वो इन सब चीज़ों को इन्वॉल्व करता है। इसमें बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जिसके थ्रू या जिसके अकॉर्डिंग, जिसको कंप्लीट करके हम लोग agriculture जो गुड्स है हमारा, जो हमारा आउटपुट मिला है अपने को agriculture से, उसको हम लोग मार्केट में सेल करते हैं। इसी चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोडक्शन, प्रोसेसिंग या फिर डिस्ट्रीब्यूशन। मतलब कि उसका प्रोडक्शन कर रहे हैं हम लोग, ये भी एग्री बिजनेस के अंदर आएगा। प्रोसेसिंग मतलब उसमें जो वैल्यू एडिशन कर रहे हैं हम लोग, ये प्रोसेसिंग में आएगा। और डिस्ट्रीब्यूशन मतलब किस थ्रू से हम लोग उसको मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं या फिर उसको ग्रो करने में हेल्प कर रहे हैं, कैसे वो एक प्लेस से बहुत सारे तक, जैसे कि एग्जांपल में हम ले सकते हैं फार्म प्रोड्यूस जब हम लोग करते हैं उसको हम लोग सेल करते हैं, तो सेल करते हैं तो किसी एक इंडिविजुअल को सेल नहीं करते हैं, एक लार्ज अमाउंट ऑफ मार्केट में जब सेलिंग होती है तो लार्ज अमाउंट ऑफ इंडिविजुअल्स उसको खरीदते हैं, तो ये क्या हो रहा है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है। तो यही सब आता है एग्री बिजनेस के अंदर। जो भी बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं जो agriculture फार्म से रिलेटेड है वो है एग्री बिजनेस, ठीक है। नेक्स्ट है अपने पास वैल्यू चेन, कि वैल्यू चेन क्या होता है। A value chain is a step by step business model for transforming a product or service from idea to reality. Value chain help increase a business efficiency so the business can deliver the most value for the least possible cost. क्या बोल रहा है कि जो वैल्यू चेन है, चेन वर्ड से अपन क्या समझते हैं कि जो एक से एक, एक से एक कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। तो एग्री वैल्यू चेन में क्या होता है, ये एक बिजनेस मॉडल है जिसमें जितने भी प्रोडक्ट हैं या फिर सर्विस हैं वो स्टेप बाय स्टेप एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, ठीक है। अब ये एग्री वैल्यू चेन क्या करता है, ये बिजनेस की इफिशियंसी को बढ़ाता है। कैसे बढ़ाता है, जैसे अगर आप ही सब चीज़ परफॉर्म कर रहे हैं, आप हर एक फंक्शन आप परफॉर्म कर रहे हैं, मतलब प्रोडक्शन से लेके उसके डिस्ट्रीब्यूशन तक, तो ये पॉसिबल नहीं है, बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाएगा और इसमें जो एक फ्लूइडिटी आती है वो नहीं आ पाएगी। तो वैल्यू चेन क्या करता है, उसकी इफिशियंसी को बढ़ाता है, मतलब कि जो वर्क है वो एक फिक्स्ड टाइम तक डिवाइडेड रहते हैं, एक फिक्स्ड प्रोसेस तक डिवाइडेड रहते हैं, मतलब प्रोसेसिंग कोई और करेगा, डेवलपमेंट कोई और करेगा, तो इसके कारण क्या होता है, उसमें एक इफिशियंसी बिजनेस की बढ़ जाती है।
उसके बाद एग्री वैल्यू चेन के कारण क्या होता है, जो ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यूएबल चीज़ हम लोग को लीस्ट पॉसिबल कॉस्ट में मिल जाता है, ठीक है। अगला और पार्ट बी का लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास स्टाफिंग, कि स्टाफिंग क्या होता है। तो staffing is the process of hiring eligible candidate in an organisation और company for specific position. In management, the meaning of staffing is an operation of recruiting the employee by evaluating their skills, knowledge and then offering them a specific job and roles accordingly. Staff से क्या समझते हैं अपन कि मतलब जब हम लोग किसी पर्सन को किसी काम के लिए हायर करते हैं, हम लोग उसको स्टाफ बोलते हैं। तो वो जो प्रोसेस जिससे हम लोग किसी भी एलिजिबल कैंडिडेट को एक ऑर्गेनाइजेशन या फिर कंपनी में हायर कर रहे हैं एक स्पेसिफिक पोजीशन में कि तुम मैनेजर रहोगे, तुम ये, तुम वो, उनके वर्क के अकॉर्डिंग, तो ये क्या हुआ, स्टाफिंग होता है। तो मैनेजमेंट में स्टाफिंग क्या है कि हम लोग जो, अ, एम्प्लॉयज़ हैं उनका रिक्रूटमेंट कर रहे हैं, ठीक, मतलब उनको एक पोजीशन दे रहे हैं। किस हिसाब से देंगे, उनके स्किल्स को इवेलुएट करेंगे, नॉलेज को इवेलुएट करेंगे, फिर उनको एक स्पेसिफिक जॉब उनके रोल के अकॉर्डिंग हम लोग उनको प्रोवाइड करेंगे। ये प्रोसेस होता है स्टाफिंग। नेक्स्ट, सो पार्ट बी हमारा ख़त्म होता है and part C and part D हम लोग करेंगे अपने अगले लेक्चर पे। So best of luck for your exam. I think कि आपको सारे वो क्वेश्चंस समझ आए होंगे। अगर किसी क्वेश्चन पे डाउट होता है, I will definitely answer it in the comment section. And I please to you that please subscribe to my channel and I will give you more lectures for question paper solving throughout your exam. So please subscribe to my channel and thank you.